नमस्कार, हमारे इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आदित्य श्रीवास्तव। स्वच्छता सर्वेक्षण के परिणाम जो है वो सामने आ चुके हैं और Madhyapradesh ने एक बार फिर अपना जलवा बरकरार रखा है। सबसे स्वच्छ शहर इंदौर जो है वो सातवीं बार एक बार फिर नंबर वन बना है। और सिर्फ इंदौर ही नहीं, Madhyapradesh के कई छोटे बड़े शहर ऐसे रहे जिन्होंने अपनी रैंकिंग को जो है वो सुधारा है। बात राजधानी भोपाल की करें तो भोपाल सबसे स्वच्छ शहरों में पांचवें पायदान पर आया है और सबसे स्वच्छ, जैसे कहें कि राजधानी जो है वो भोपाल बना है। क्या वो नवाचार थे भोपाल के, क्या वो प्रयास थे भोपाल के जिनकी वजह से ये परिणाम आए हैं? नगर निगम भोपाल के अध्यक्ष किशन सूर्यवंशी जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस चर्चा में हमारे साथ।
नमस्कार
सबसे पहले तो बधाई आपको, आपके जो प्रयास थे वो रंग लाए हैं। क्या कारण रहे, जनता जानना चाहती है कि आखिर क्या वो प्रयास थे जिसकी वजह से भोपाल स्वच्छतम राजधानी बना और पांचवें नंबर पर अपनी रैंकिंग सुधारी है।
आदित्य जी, सबसे पहले मैं भोपाल वासियों को बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं कि आज सामूहिक प्रयासों के आधार पर भोपाल, हमारा अपना भोपाल, राजधानी भोपाल देश की स्वच्छतम राजधानियों में शामिल हुआ है और हम पांचवें स्थान पर देश के स्वच्छ पांच शहरों में हम शामिल हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये गौरव की बात है और ये सामूहिक प्रयासों के कारण ही संभव हुआ है।
हम्म। हम्म।
जिस प्रकार से स्वच्छता का वातावरण देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने बनाया और अपने संकल्प के साथ देश को स्वच्छ रखने का जो जनता से एक प्रकार से आह्वान किया और उसका परिणाम आज दिखाई दे रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
भोपाल नगर निगम ने लगातार कई नवाचार करके भोपाल राजधानी को स्वच्छ बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया है।
हम्म। हम्म।
चाहे डोर टू डोर कचरा कलेक्शन हो और उसको बहुत प्रभावी ढंग से हमने भोपाल राजधानी में संचालित किया है।
हाँ। हम्म।
आज शहर के प्रत्येक गलियों में भोपाल नगर निगम के वाहन कचरा कलेक्शन करने का काम करते हैं।
हम्म।
आप उसका परिणाम देखेंगे कि भोपाल राजधानी में कहीं भी आदित्य जी कचरे के ढेर आपको नहीं दिखाई देते हैं और भोपाल राजधानी कूड़ा मुक्त सिटी भी है, कोई ढेर आपको नहीं दिखाई देगा।
जी। हम्म। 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 हम्म।
बल्कि पहले जो कभी भानपुर खंती भोपाल में कचरे का ढेर हुआ करती थी, उस स्थान को भी हमने परिवर्तित करके एक सुंदर पार्क के रूप में विकसित कर दिया।
हम्म।
आज राजधानी वासी उस स्थान पर जो कभी कूड़े का ढेर हुआ करता था, आज सुंदर पार्क के रूप में वहाँ पर मनोरम दृश्य और सेल्फी पॉइंट के रूप में उसका इस्तेमाल करते हैं।
हाँ।
राजधानी वासी उस स्थान पर जाकर के फोटो खींचते हैं, पिकनिक करते हैं।
हम्म।
ये परिवर्तन सामान्य परिवर्तन नहीं था कि जो कभी कचड़े का ढेर हुआ करता था, आज वहाँ एक खूबसूरत पहाड़ लैंडस्केपिंग के माध्यम से हमने करा है और वो एक परिवर्तन सबको दिखाई देता है, इंस्पायर करने वाला है।
हम्म। हम्म। हाँ।
और आज देश के जो विजुअल्स स्वच्छता सर्वेक्षण में चले, उसमें उस स्थान को भी सम्मिलित किया गया। और नवाचार हमने कई किए, जिसमें रॉ मटेरियल से रियर मटेरियल कैसे तैयार हो सकता है।
हाँ। हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने जो कचरे से कंचन की बात देशवासियों के समक्ष की, उसका भोपाल नगर निगम ने बहुत अच्छे से पालन किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखेंगे कि अटल पथ पर हमने वर्ल्ड की सबसे बड़ी रुद्रवीणा भोपाल नगर निगम ने इंस्टॉल की है, जो कबाड़ के लोहे से तैयार की गई है।
हम्म। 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 हम्म।
यानी वो रॉ मटेरियल था, उससे रियर मटेरियल हमने तैयार कर दिया।
हाँ।
ये भी बहुत अपने आप में अद्वितीय है।
हाँ।
जो अनुपयोगी चीज़ें से कैसे उपयोगी चीज़ें तैयार हो सकती है, ये भी भोपाल नगर निगम ने बेहतर किया है।
हाँ। ये किया है। एक चीज़ और सर, रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल पर तमाम शहरों के नगर निगमों ने बड़ा फोकस किया है। भोपाल ने इस ओर किस तरीके से प्रयास थे, क्योंकि हमने देखा कि भोपाल में भी एक बड़ा चेंज इसको लेकर देखने को मिला है।
निश्चित रूप से, जैसा मैंने अभी आपको एक इंस्टॉलेशन की जानकारी दी, ऐसे रोशनपुरा पर पे जो रेडियो है वो भी
हम्म। हम्म।
इसी का उदाहरण है कि जो मटेरियल अनुपयोगी था उससे कैसे हमने उपयोगी वस्तु तैयार कर दी।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये एक प्रकार से उदाहरण है बाकी लोगों के लिए कि जो वस्तु आपको लगती है कि कोई उपयोग की नहीं है, उससे भी कैसे उपयोगी वस्तु तैयार हो सकती है, उससे भी खूबसूरती में भी कैसे चार चांद लगाए जा सकते हैं, ये भोपाल नगर निगम ने बेहतर करके दिया है।
हम्म। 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 हम्म।
प्रधानमंत्री जी के एक कॉल पर हमने ऐसे कई इंस्टॉलेशन भोपाल में किए हैं, चाहे रुद्रवीणा हो, चाहे गिटार हो, चाहे रेडियो हो, चाहे कोरोना का जो एक सिंबॉलिक हमारा चौराहा हमने डेवलप किया था, तो ऐसे कई हमने स्थान विकसित किए हैं जो अनुपयोगी वस्तु से उपयोगी चीज़ें तैयार हुई है जहाँ पर।
हम्म। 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 एक चीज़ और सर कि आम जन की भागीदारी कितनी महत्वपूर्ण होती है इसमें, और हालांकि इंदौर की अगर बात करें तो इंदौर में तो जनता ही अपने आप में एक अभियान के तौर पर जुट जाती है और सात बार के परिणाम बताते हैं। भोपाल में चूंकि आप जनता के बीच में भी जाते हैं, वो नगर निगम एक ऐसी संस्था होती है जिसको बहुत निचले लेवल पे काम करना होता है, जनता की भागीदारी कितनी महत्वपूर्ण आप इसको मानते हैं और कितनी मिली है हमको?
देखिए, महात्मा गांधी जी ने कहा स्वच्छता हमारे स्वभाव में होना चाहिए, और स्वभाव में किसके होना चाहिए?
हम्म।
तो जनता के स्वभाव में होना चाहिए, हम सभी के स्वभाव में होना चाहिए। कोई भी शहर, कोई भी मोहल्ला, कोई भी क्षेत्र तभी स्वच्छ रह सकता है जब स्वच्छता हमारे स्वभाव का हिस्सा हो।
हम्म। हाँ।
जन भागीदारी इसके अंदर बेहद जरूरी है।
हम्म।
शहरवासियों में इस बात की जागरूकता होनी चाहिए कि हमें अपना शहर स्वच्छ रखना है।
हम्म।
ये हमारे मान सम्मान स्वाभिमान का भी विषय है कि हमारे शहर को कोई गंदा कैसे कह सकता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
ये जो मन के अंदर पीड़ा, ये पीड़ा प्रत्येक शहरवासी में होना चाहिए और प्रत्येक शहर के वासी में होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
कोई एक शहर के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं, ये बहुत कॉमन बात कह रहा हूँ कि प्रत्येक शहरवासी में ये पीड़ा होना चाहिए और प्रत्येक शहर के वासी में ये पीड़ा होना चाहिए कि कोई मेरे शहर को गंदा कैसे कह सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके लिए संकल्पित होकर के हम सबको सामूहिक प्रयास करने पड़ते हैं कि ना गंदा करूँगा ना गंदा करने दूंगा।
हम्म। हम्म। गीला कचरा और सूखा कचरा, हम देखते हैं घरों के सामने जब गाड़ी आती है तो उस पर लिखा होता है, एक बॉक्स होता है गीले कचरे का, एक बॉक्स होता है सूखे कचरे का। दोनों का सेग्रीगेट करना, अलग करना, और उसके अलावा ये विचार कहाँ से आते हैं दरअसल, ये विचार और उसके बाद इनका क्या उपयोग हो सकता है, क्या कुछ विशेषज्ञों से भी राय ली जाती है या फिर कुछ हमारे पास एक मॉडल है ऐसा?
आदित्य जी, सूखा कचरा और गीला कचरा दोनों हमने अलग-अलग कलेक्ट करने का काम किया है।
हम्म। हम्म।
नगर निगम भोपाल के हमने वाहनों में इस प्रकार की व्यवस्था की है कि गीला कचरा अलग इकट्ठा हो और सूखा कचरा अलग इकट्ठा हो, और इनके निष्पादन की प्रक्रिया भी अलग-अलग है।
हम्म। हम्म। हम्म।
गीले कचरे से जहां हम खाद बनाने का काम करते हैं, देखिए जो भोपाल शहर से दिन प्रतिदिन हजारों टन कचरा निकलता है, उस कचरे से हम चारकोल भी बना रहे हैं, उससे गैस भी बना रहे हैं, उससे जैविक खाद भी बना रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा नवाचार है कि जो अनुपयोगी वस्तु है या जो कचरा है, उस कचरे से भी कैसे कंचन वस्तु तैयार हो सकती।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने ये शब्द भी बार बार बोला, कचरे से कंचन। ये कचरे से कंचन भी फलीभूत कहीं होता अगर दिखाई दे रहा है तो भोपाल में दिखाई दे रहा है कि हमने शहर भर के कचरे से बिजली बनाने का काम किया है, हमने गैस बनाने का काम किया है, हमने चारकोल बनाने का काम किया है और हम उससे ब्रिक्स भी बना रहे हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो कचरे से कंचन की अगर मूल अवधारणा कहीं चरितार्थ होती दिखाई दे रही तो भोपाल राजधानी में दिखाई दे रही है।
हम्म। प्रतिस्पर्धा का भाव कितना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि देखिए जब ये स्वच्छता सर्वेक्षण शुरू हुए थे तब रैंकिंग थोड़ी कम होती थी और कोई जो मार्किंग होती थी वो भी कम उस क्राइटेरिया पे होती थी, लेकिन उसके बाद समय के साथ वो मार्किंग के जो पैमाने थे वो बढ़े हैं, प्रतिस्पर्धा का भाव बढ़ा है शहरों के बीच में। वो एक स्वराज किसी भी शहर को स्वच्छता में नंबर वन आने के लिए या उस पायदानों में आने के लिए कितना महत्वपूर्ण होता है प्रतिस्पर्धा का भाव?
इसके लिए मैं सबसे पहले देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देता हूं, जिन्होंने स्वच्छता की प्रतिस्पर्धा देश भर में शुरू कर दी और आज एक शहर दूसरे शहर से इस प्रकार की प्रतिस्पर्धा कर रहा है कि अधिक स्वच्छ हमें होना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये देश के अंदर वातावरण अगर बना है तो उसमें प्रधानमंत्री जी के स्वच्छता अभियान के, स्वच्छ भारत अभियान का बहुत बड़ा रोल है और देश में वो परिवर्तन साफ दिखाई देख, देखा जा सकता है साफ तौर पर कि आज आम जनता में अपने शहर को स्वच्छ रखने की एक आदत सी बनती जा रही है और हम स्वच्छता में और बेहतर प्रदर्शन कैसे कर सकते हैं, इस प्रकार का भाव भी प्रत्येक शहर के प्रत्येक नागरिकों के अंदर और अधिक प्रबल होता जा रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
निश्चित रूप से ये प्रतिस्पर्धा होना आज की तारीख में बेहद ज़रूरी है आदित्य जी, क्योंकि इस प्रति प्रतिस्पर्धा के कारण ही तो हम औरों से बेहतर करने की हमें प्रेरणा मिलती है।
हाँ। हम्म। देखिए क्या होता है कि किसी भी शहर में जन पॉपुलेशन बढ़ती है, जनसंख्या बढ़ती है, तो उसको उसके प्रबंधन करना थोड़ा चुनौतीपूर्ण होता है। नगर निगम के सामने, किसी भी शहर की नगर निगम के सामने ये चुनौतीपूर्ण होता है। भोपाल एक ऐसा शहर है जहाँ आबादी लगातार बढ़ रही है, लोग आ रहे हैं, बसाहट बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। उस बीच में इसको मेंटेन रखना, ये स्वच्छता के पैमानों को मेंटेन रखना, क्या एक चुनौती मानते हैं?
देखिए, जब संकल्प इस बात का हो कि हमें बेहतर करना है तो चुनौती नहीं, चुनौती में भी अवसर हम निकाल लेते हैं कि अगर देश में या शहर में आबादी बढ़ रही तो उस आबादी के बदले हमें कौन कौन सी चीज़ों में नए परिवर्तन करने की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक और, अगर हमें डोर टू डोर के वाहन बढ़ाने हैं तो बढ़ाएँगे, अगर हमें कर्मचारियों की संख्या बढ़ानी है तो हम बढ़ाएँगे।
हम्म। हम्म।
इसलिए आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, ऐसा कहा गया है।
हम्म।
वो आपके इस प्रश्न से उसका उत्तर मिलता है कि शहर में जो आवश्यकता है उसके लिए जो ज़रूरी है फिर वो कदम उठाने में हम देरी नहीं करते हैं, क्योंकि उद्देश्य केवल इतना है कि हमें अपना शहर हर हाल में ठीक रखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
निगम का जो प्रयास है वो निगम करता है, पर इसके लिए भोपाल वासियों में भी गजब की जागरूकता हम सबको देखने को मिल रही है और उनके मन में भी दूसरे शहरों से प्रतिस्पर्धा करने की आम नागरिकों के अंदर भावना आ रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भोपाल के जो हमारे रहवासी हैं उनके अंदर कंपटीशन भावना आ रही है, ये हमारी जीत है।
हम्म। हाँ। हम्म।
आज दूसरा शहर अगर स्वच्छ है, नंबर वन है, तो भोपाल राजधानी वासियों के मन में इस कंपटीशन भाव का आना ये अपने आप में बहुत बड़ा प्लस है कि हमें अपना शहर भी नंबर वन स्थान पे हमें देखना है।
हम्म।
आज भोपाल राजधानी देश की स्वच्छतम राजधानी है, हम फाइव स्टार रैंकिंग में हैं, तो इसलिए हमारे लिए गौरव की बात है, पर ये कोई संतोष हो जाने वाला विषय नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म। नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन सर, संसाधन बढ़ाने की बात आप कह रहे हैं कि समय के साथ ज़रूरत पड़ेगी तो हम संसाधनों को बढ़ाएंगे, लेकिन उन संसाधनों को बढ़ाने के लिए एक बजट की आवश्यकता भी होती है। नगर निगम भोपाल की अगर बात करें, क्या वो प्रयास हैं कि अपन, क्योंकि उसको अपना बजट खुद तैयार करना होता है, उस बजट को बढ़ाने को लेकर, क्योंकि आने वाले समय में प्रतिस्पर्धाएं और बढ़ेंगी, चुनौतियां और आएंगी, उस ओर क्या प्रयास है?
आदित्य जी देखिए, बेहतर वित्तीय प्रबंधन हम सबका प्रयास है।
हम्म।
पूरे हमारे निगम के जनप्रतिनिधि, हमारा नगर निगम का जो हमारा अपना प्रबंधन है, हम सबका प्रयास इस बात का रहता है कि बेहतर वित्तीय प्रबंधन के आधार पर उपलब्ध संसाधनों से बेहतर सर्विस हम कैसे दे पाएँ।
हम्म। हम्म।
क्योंकि ये बात सही है कि लगातार काम का बोझ बढ़ता जा रहा है और जनता पर टैक्स का बहुत अधिक बोझ भी नहीं डालना है, ये चैलेंज भी हमारे सामने है।
हम्म। वो भी नहीं लाना है।
तो जितने संसाधन हमारे पास उपलब्ध हो, उन उपलब्ध संसाधनों का बेहतर प्रयोग कैसे कर सकते हैं, बेहतर उपयोग कैसे कर सकते हैं और उन संसाधनों से हम बेहतर सर्विस कैसे दे सकते हैं, इस प्रकार के भाव के साथ हम काम करते हैं तो आप देखेंगे कि लगातार हम बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं और उसका परिणाम दिखाई भी दे रहा है।
हम्म। इच्छा शक्ति, राजनीतिक इच्छा शक्ति कितनी महत्वपूर्ण होती है इस तरह की, की प्रतिस्पर्धाओं की अगर बात करें, या मैं सिर्फ स्वच्छता की ही बात नहीं करता हूँ, मैं नगर निगम के जो और प्रयास, क्योंकि शहर के को सुंदर बनाने में, संवारने में नगर निगम का एक बड़ा रोल होता है, राजनीतिक इच्छा शक्ति कितनी महत्वपूर्ण होती है?
निश्चित रूप से राजनीतिक इच्छा शक्ति का भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। लीडर की ही अगर इच्छा नहीं होगी तो सेना कैसे चलेगी?
हम्म। हम्म।
इसलिए लीडर में इस बात की प्रबल इच्छा होना चाहिए कि मुझे हर क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करना है।
हम्म। हम्म।
वो स्वच्छता का विषय हो सकता है, वो निर्माण में क्वालिटी का विषय हो सकता है, वो बाकी अन्य विषय हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो लीडर के अंदर इस प्रकार का विजन तो होना ही चाहिए कि मुझे जो दायित्व दिया गया है उस दायित्व में सबसे बेहतर प्रदर्शन हमें करना है और उपलब्ध संसाधनों से ही करना है, बिना नया बोझ जनता पर डाले करना है।
हम्म। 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 हम्म।
इस प्रकार के विजन, इस प्रकार के फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इस प्रकार के व्यवस्थागत निर्णय और एक विजनरी दूरदर्शी सोच के आधार पर लीडर को काम करना पड़ता है।
हम्म।
और एक मन में ललक होनी चाहिए, मन में आग इस बात की होना चाहिए कि हम किसी से पीछे रहने वाले लोग नहीं, हम सबसे आगे जाने वाले हैं और आगे जाने के लिए जो काम हमें ताकत से करना है वो हम ताकत से करेंगे।
केंद्र सरकार की योजनाओं की कितनी, जिसे कहें कि नगर निगम में भागीदारी होती है, वो इसलिए सर कि किसी भी शहरों को संवारने में अगर केंद्र की कोई योजना आ रही है शहरों के विकास को लेकर तो नगर निगम तक भी वो चीज़ें पहुंचती हैं। क्या वो चीज़ें हैं वर्तमान की अगर बात करें मोदी सरकार की, जो किसी भी शहर की नगर निगम में, शहर के विकास में, शहर को स्वच्छ रखने में कारगर चल रही हैं और योजनाएं चल रही हैं ऐसी?
देखिए, मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री को फिर बधाई देता हूँ कि आपने अमृत योजना के तहत देश भर के शहरों में सीवेज के बेहतर मैनेजमेंट के लिए जो राशि जारी की, डेवलपमेंट के लिए जो राशि जारी की, उससे हमारे तालाब स्वच्छ हुए हैं।
हम्म। हम्म।
आज इस बात का बेहतर काम हुआ है कि शहरों के हमारे जो तालाब हैं उसमें सीवेज का पानी मिक्स ना हो।
हम्म।
ये स्वच्छता में बड़ा काम है।
हम्म।
पहले तालाबों के अंदर कभी जलकुंभी आम बात हुआ करती थी। गंदगी हमारे तालाब में जो पहले आम हुआ करता था, आज आपको तालाबों के प्रति भी जागरूकता लोगों में भी आई है और नगर निगम प्रशासन ने भी।
हम्म।
आप देखेंगे कि सभी तालाबों के पानी को स्वच्छ करने का काम किया है, चाहे एसटीपी प्लांट लगाना हो, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के माध्यम से भी स्वच्छ पानी तालाब में छोड़ने का चाहे काम हो, ये हमने बहुत इफेक्टिवली किया है, बहुत प्रभावी ढंग से किया है।
हम्म। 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 हम्म।
और उसका परिणाम है कि आज हमारे तालाब भी स्वच्छ हैं, आज हमारी सड़कें स्वच्छ हैं, आज हमारे पार्क स्वच्छ हैं और वातावरण स्वच्छ है।
हम्म। हम्म।
प्लांटेशन भी एक बड़ा रोल करता है किसी भी शहर के पर्यावरण के लिए।
हम्म।
नगर निगम भोपाल ने बहुत लार्ज स्केल पे प्लांटेशन करके भोपाल के वातावरण को संतुलित करने का भी बहुत प्रभावी काम किया है।
हम्म। हम्म।
हमने लार्ज स्केल पे प्लांटेशन किए हैं और सरकार, केंद्र सरकार ने लगातार विभिन्न योजनाओं के तहत नगर निगम को जो राशि उपलब्ध कराई है, उससे भोपाल शहर में विकास के नए आयाम स्थापित हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
चाहे प्रधानमंत्री आवास हो, चाहे मैंने अमृत का जैसा कहा, ऐसे विभिन्न मदों में जो केंद्र सरकार ने राशि दी है, उस राशि का बेहतर प्रबंधन भोपाल नगर निगम ने किया है और उसका परिणाम है कि आज इन राशि का उपयोग करके भोपाल के डेवलपमेंट में नया कीर्तिमान स्थापित हुआ है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार की सोच रखी कि आने वाले समय में कोई भी व्यक्ति ऐसा ना हो जिसके छत पर, जिसके सिर पर छत ना हो, ये बड़ा चैलेंज था अपने आप में कि क्या समूचे देश के लोगों को प्रधानमंत्री आवास उपलब्ध हो सकते हैं क्या?
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
ये इतना बड़ा चैलेंज जब प्रधानमंत्री जी ने एक्सेप्ट किया और उसका पूरा बेहतर कार्य योजना तैयार की और उस कार्य योजना के आधार पर जब लीडर का विजन साफ होता, जैसा अभी आपने कहा कि पॉलिटिकल बील पावर कितना महत्वपूर्ण होता है, जब देश के यशस्वी प्रधानमंत्री का बील पावर दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र की श्रेणी में लाके खड़ा करने का है, ये लीडर का विजन ही है जिसके साथ देश चल पड़ा है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। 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 बहुत महत्वपूर्ण बात आप बोल रहे हैं सर। आपने प्रधानमंत्री आवास की बात करी है। भोपाल में कई क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर अभी भी स्लम एरिया हैं, झुग्गी बस्तियां हैं, उनको पक्के आवास मिले, मल्टीज बना रहे हैं प्रधानमंत्री शहर योजना, आवास योजना शहरी के माध्यम से उनको आवास तो दिए ही जा रहे हैं, लेकिन अभी भी चरणबद्ध तरीके से उस पर काम होना बाकी है। क्या उसकी कोई कार्य योजना नगर निगम भोपाल ने बनाई है?
निश्चित रूप से अभी और बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर हम बस्ती जनों को मकानों में विस्थापित करने, उनको पक्की छत देने के लिए हमें और अधिक काम करना है और उस पर काम चल भी रहा है।
हम्म। हम्म।
उपलब्ध संसाधनों के आधार पर हम बहुत जल्द इस बात के लिए प्रयास करेंगे कि शहर के अंदर कोई एक भी झुग्गी ना हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके लिए जब मैं पहले 2010-15 में पार्षद था, उस समय मैंने एक कंडीशन डलवाई थी
हम्म। हम्म।
वो कंडीशन मकान के लिए क्या थी कि जिस गरीब को मकान दिया जा रहा है उसका जीवन स्तर ठीक हो, उसके आने वाली पीढ़ी का जीवन स्तर ठीक हो, इस उद्देश्य से सरकार स्लम को आवास आवंटित कर रही है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
इसलिए ये ना बेचे जा सकते, ना ये किराए से दिए जा सकते हैं, ना ये दान में दिए जा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तीन कंडीशन हमने उसके अंदर डाली थी और उसका आज परिणाम देखने को मिलता है कि उन कंडीशन के आधार पर जो गरीबों के मकान हैं वो गरीबों के लिए ही उपयोग हो रहे हैं।
हम्म। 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 एक और महत्वपूर्ण बात, आपने तालाबों का जिक्र किया, चूंकि भोपाल तो ताल तलैयों का शहर कहा जाता है और कई पह-, भोपाल की पहचान में दरअसल वो तालाब ही हैं देखा जाए तो। किसी भी शहर को सुंदर बनाए हम, चाहे स्वच्छ बनाए, उसकी विरासत या जो उसका फील है वो बना रहे, उसको ध्यान में रखकर उस पर काम हो। क्या हम भोपाल की जो तासीर है, भोपाल जिस तरीके से, अ, ताल तलैयों का शहर है, कई इमारतें हमारे यहाँ ऐसी हैं जो हमारी पहचान है, उनको ज-, जीवंत रखते हुए, उनको और विकसित करते हुए ही शहर के डेवलपमेंट की तस्वीर की कल्पना कर सकते हैं क्या?
देखिए, आप इसमें देखिए कि भोपाल के तालाब
हम्म।
की उपलब्धि किन के कारण है?
हम्म। हम्म।
राजा भोज के दूरदर्शी परिणाम कि आज भोपाल का जो तालाब है, हम सब जानते हैं कि ये राजा भोज की देन है।
हम्म। हम्म।
उस धरोहर को हमने बहुत बेहतर संभाला है।
हम्म।
कई शहर एक तालाब के लिए तरसते हैं, हमारे पास सात सात तालाब हैं, छोटे बड़े स्टेयर नुमा तालाब हैं,
हम्म। हम्म। हाँ।
ये कहीं नहीं है, ये भोपाल के अंदर है।
हम्म। हम्म।
और सेवन वाटर बॉडीज सभी स्थानों पर नगर निगम उन स्थानों को बेहतर खूबसूरत बना करके जनता के लिए दर्शनीय भी बना रही है और मनोरंजक भी बना रही है और जनता में इस बात का भाव भी जागृत कर रही कि ये तालाब हमारी धरोहरें हैं, इनका संरक्षण भी हमारे लिए ज़रूरी है ताकि आने वाली पीढ़ी को भोपाल और खूबसूरत हम दे सकें।
हम्म। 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 हम्म।
तालाब का महत्व किसी भी शहर की खूबसूरती के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है और हमारे पास सौभाग्य से सात सात छोटे बड़े तालाब हैं।
हम्म। हम्म।
निश्चित रूप से ये भोपाल की खूबसूरती में सेवन स्टार है।
हम्म। एक चीज़ और कि अब आप क्योंकि लंबे समय से आप भी पार्षद रहे हैं नगर निगम में, अ, लंबे समय से अपनी सेवाएं पा-, ब-, बतौर जनप्रतिनिधि आप दे ही रहे हैं, क्या वो ज़रूरतें हैं अभी हमारे सामने, क्या वो चुनौतियां हैं हमारे सामने जिन पर हमें काम करने की आवश्यकता है, भोपाल नगर निगम को अभी काम करने की और आवश्यकता है, आपको क्या लगता है?
के आधार कम।
हमारे अंदर है और उस पर बहुत सख्ती से हम काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
किन्हीं किन्हीं प्रोजेक्ट में कुछ ठेकेदार वेंडरों द्वारा जो गड़बड़ियाँ की गई थी, आपको आदित्य जी मैं बता दूँ, उन पर फाइनेंशियल पेनाल्टी भी हमने लगाने का काम किया है।
हम्म। हम्म।
ये सख्त संदेश है कि गुणवत्ता से किसी प्रकार का समझौता हम नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
और मैंने ही अपने क्षेत्र में भी फाइनेंशियल पेनाल्टियाँ लगवाई है, जो ठेकेदार ठीक काम नहीं करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
केवल उद्देश्य ये कि काम से भी शहर की रेपो जुड़ी होती है, इसलिए घटिया काम जहाँ शहर की बदनामी करता है, वहीं अच्छा काम शहर के खूबसूरती में चार चाँद लगाने का काम करता है।
हम्म। हम्म।
हमारी जो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि शहर की जो इमेज है उसको भी बढ़ाने का काम करता है। तो हम सबके सामूहिक प्रयास ये होने चाहिए कि हम जो भी काम करें, लाइट लग रही तो ऐसी लाइट लगे कि लोगों को दिखाई दे कि कितनी खूबसूरत लाइट लगी है।
हम्म। हम्म।
निर्माण हुआ तो दिखना चाहिए कि ये एक बेहतर क्वालिटी का निर्माण है। शहर की स्वच्छता लोगों के अंदर ये ललक होनी चाहिए कि यार मेरा शहर गंदा नहीं हो सकता, मैं नहीं करने दूँगा, कोई कर रहा तो टोकूंगा, रोकूंगा।
हम्म। हम्म।
उसके लिए चाहे मुझे हो सकता है उसकी खरी खोटी सुनना पड़े, सुन लेंगे, पर उसको भी सुनाएँगे कि तुम शहर को गंदा नहीं कर सकते।
हाँ। हम्म।
ये बाकी शहरों के अंदर, बाकी शहरवासियों के अंदर ये भाव आ चुका है, ये हमारे शहर में भी आ चुका है, पर इसको और प्रबल करने की आवश्यकता है भोपाल वासियों में।
हम्म। हम्म। अगली बार चुनौती और ज़्यादा होगी हमारे सामने, क्योंकि और प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी। क्या नए नवाचार और अब हो सकते हैं भोपाल शहर के लोग और क्या देख सकते हैं? और अगली बार जब स्वच्छता सर्वेक्षण की टीम भोपाल पहुंचेगी तो भोपाल नगर निगम ने क्या वो प्लानिंग्स की हैं कि जिन पर हमें अब उनको दिखाने के लिए और नई चीज़ें होंगी?
देखिए, ये सामूहिक प्रयास और निरंतर प्रयास का विषय है।
हम्म।
नगर निगम शहर से डे टू डे में कचरा कलेक्ट करेगा, करता है, आगे भी करेगा।
हम्म। हम्म।
नवाचार हम आज भी कर रहे हैं, आगे और बेहतर करेंगे।
हम्म।
एसटीपी प्लांट लगा करके गंदे पानी को तालाब में जाने से रोक रहे हैं, भविष्य में भी इस बात के प्रयास रहेंगे।
हम्म। हम्म।
हमारे तालाब आज हमने सुंदर बना है, कल वो सुंदर रहे, ये प्रयास भी हमारा निरंतर रहेगा।
हम्म। हम्म।
हमारे पार्क सुंदर हो, ये प्रयास हमारा निरंतर रहेगा।
हम्म।
पर उससे भी महत्वपूर्ण आदित्य जी ये है कि शहरवासियों का स्वभाव स्थायी रूप से ये होना चाहिए कि हमें अपना शहर ठीक रखना है।
हम्म। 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 हम्म।
इसके लिए बहुत जागरूकता की जरूरत है और निरंतर जागरूकता की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
ये एक दिन का विषय नहीं है, स्वच्छता कंटिन्यूटी का सब्जेक्ट है और ये हम शहरवासियों में स्थायी रूप से ये भाव होना जरूरी है।
हाँ। हम्म। हाँ। तो क्या अगली बार ये माने कि ये पायदान और सुधरेगा पाँचवें नंबर पे?
सौ प्रतिशत सुधरेगा और शहरवासियों के स्वच्छता के मित्रों के दम पर सुधरेगा।
हम्म।
आप देखिए कि देश के प्रधानमंत्री ने हमारे स्वच्छता मित्रों को उनके चरण पखारने का काम किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले धारणा थी कचरे वाला आया, कचरे वाला नहीं आया, कचरे वाले तो हम हैं।
हाँ। हम हैं जो कचरा डाल रहे हैं।
कचरा जनरेट कौन कर रहा है?
हम्म।
कचरा जनरेट तो हम कर रहे हैं, वो साफ करने वाला आया है।
हम्म। हम्म।
ये धारणा बदलने का काम भी देश के अंदर प्रधानमंत्री जी ने किया है कि वो स्वच्छता मित्र है।
हम्म। हम्म।
पहले जिसे कभी ऐसे शब्दों से संबोधित किया जाता था जो सम्मानजनक नहीं था, उन शब्दों को भी देश के प्रधानमंत्री ने बदलने का काम किया है।
हाँ। हम्म।
और आज स्वच्छता के कार्य में लगे हुए हमारे स्वच्छता मित्रों को स्वच्छता मित्र कहा गया है।
मित्र कहा गया है।
ये सफाई करने वाले मित्र हैं, ये शहर को साफ रखने वाले मित्र हैं।
हाँ। हम्म।
हम गंदा करने वाला ना, कचरा गंदा करने वाले हम ना बने, कचरा करने वाले हम ना बने, इस बात के हमें निरंतर प्रयास करने चाहिए।
कचरा वाले तो हम हैं, हम ना बने। हाँ। बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत बधाई आपको, आपके प्रयासों के परिणाम आपको मिले हैं और उम्मीद करते हैं कि अगली बार जब स्वच्छता सर्वेक्षण होगा तो और अच्छी रैंकिंग में भोपाल अब पहुंचेगा। किशन सूर्यवंशी जी हमारे साथ मौजूद थे, भोपाल नगर निगम के अध्यक्ष हैं और वो भोपाल नगर निगम जो Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल की नगर निगम है, जिसका अच्छा खासा बजट होता है, स्वच्छतम राजधानी में तो वो आ ही गया है, पांचवें पायदान पर पूरे देश में उसने अपना स्थान बनाया है। लेकिन भोपाल अपने ऐतिहासिक विरासत की अगर बात की जाए तो उसकी वजह से भी जाना जाता है और यही उनका कहना है कि उसको ध्यान में रखते ही शहर का विकास किया जाएगा, उसको ध्यान में रखते ही शहर को सजाया और संवारा जाएगा और जो नवाचार अभी, अभी तक भोपाल नगर निगम ने किए हैं उसको निरंतर जारी भी रखा जाएगा ताकि अगली बार और जिसे कहें कि पायदान में सुधार जो है वो हो सके। हमारे इस खास कार्यक्रम में इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।